पिछले तीन दिनों से आईटाई मंडी में रोजगार मिला चल रहा था मिल्ले के अंतिम दिन टाटा मोटर पतन नगर की और से सक्षपार का आयोजिन किया गया जिसमें करीब 400 युबाओं ने बाग लिया और इनमें से कंपनी दोरा 200 युबाओं का चैन किया गया आईटाई मंडी में चल रहा रोजगार मिल्ला संपन हो गया है रोजगार मिल्ले के अंतिम दिन टाटा मोटर पतन नगर की और से साक्षातकार लियेगे जिसमें सेंकड़ो युबाओं ने हिस्सा लिया इस मौके पर कमपनी द्वारा दोस्तों युवां का चैन किया गया रोजगार मेले के अंदर जानकारी देते हुए आईटी आई मंडी के परधान चारे श्वेंदर डोगरा ने बताया कि तीन दिनों तक चले इस रोजगार मेले में अलग-लग मल्टी नेशन कमपनी द्वारा शाक्षातकार लिएगे जिसमें तीन सो युवां को रोजगार के अफसर परधान किये गए हैं उन्होंने बताये कि जून में भी पांच अलग-लग मल्टी नेशन कमपनी द्वारा शाक्षातकार का योजन किया जाएगा आज ITI मंडी में टाटा मोटर पंत नगर से कमपनी जो है केंपस इंट्रिवू कंड़क्ट कर रही है इसमें मुक्यता, फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट, बेल्डर, पेंटर, सी ओवी के सभी ट्रेड्स, इलेक्टिशन के ट्रेड्स के लिए जो है इंट्रिवू हो रहे हैं कमपनी जो है एक साल के लिए इनको ट्रेनिंग के उपर रखेंगी और ट्रेनिंग के दुरान जो है वो 11,000 पे इनको सैलरी मिलेगी और आज जो है लगवग 440 केंडिडेट जो है इस केंपस इंट्रिवू में अपियर हो रहे हैं ना के बल हमारी आईटी आई के बलके स्राउंडिंग आईटी आई से भी केंडिडेट आए हैं और लगवग 200 के क्रीब केंडिडेट जो है वो आज कमपनी सेलेक्ट करके जाएंगी अगर हम पिछले एक हफते की बात करें तो पिछले एक हफते में पांच केंपस इंट्यू जो है आईटी आई मंडी में कंड़क्ट किये गए हैं और लगवग इसमें 300 के क्रीब जो हैं केंडिडेट सेलेक्ट किये गए हैं मल्टी नेशनल कंपनी जो हैं वो आईटी आई मंडी में केंपस इंट्यू करने के लिए आ रही हैं और इसी तरह जून महिने में भी लगभग चार या पांच कंपनी और हैं जो भी केंपस प्लेस्मेंट के लिए आ रही हैं